My dear friends, हमारी प्रकृति में कार्बन एक सर्वसुलभ और सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व है। वैसे तो ये सभी सजीव प्राणियों में पाया जाता है, लेकिन जब हम इसके प्रतिरूप की बात करते हैं तो इसकी कोयला, ग्रेफाइट और हीरा, ये तीन रूपों में और तीनों रूपों में भिन्नता पाई जाती है। ग्रेफाइट जो हम पेंसिल में प्रयोग करते हैं सुचालक होता है विद्युत का, जबकि कोयला कुचालक होता है। तो तीनों ही कार्बन के प्रतिरूप हैं और टेम्परेचर और प्रेशर के कारण जितना ताप और दाब कार्बन को मिलता है उसका वही रूप बनता है। इससे हमें भी कुछ शिक्षा मिलती है कि जीवन में आगे बढ़ने के लिए जो जितनी संघर्ष को, परेशानियों को झेलता है, उतना ही वो आगे बढ़ता है। कुछ और भी प्रश्न है जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण, जैसे कि एक्सरे का आविष्कार किसने किया, किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया, भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चली थी, और भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे, हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे, किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था। तो इस तरह के महत्वपूर्ण प्रश्न जो परीक्षा में पूछे जाते हैं। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, चैनल से जुड़ें, क्योंकि यहाँ पर आप शैक्षणिक वीडियोज देखते हैं। मिलता हूँ अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।